ओम सर्व मंगल मंगल ले शिवे सरवारत साधी के शरन्ने त्रम्ब के गोरी नारायनी नमस्तुते जैमाता की नमिश्कार साथियों आज के एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि साल 2021 में शार्दिय नमरातरे कब हैं कब शुरू होंगे कब समाथ होंगे और नमरातरों से जुड़ी कुछ महत्व पुरुन जानकारी आपके साथ शेयर करूँगा और मुझे पूरी उमीद है आपको आज का एपिसोड बहुत पसंद आएगा तो चलिए अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं और साल 2021 में शार्दिय नमरातरे कब हैं यह मैं आपको बताता हूँ मेरे प्यारे साथियों साल 2021 में शार्दिय नमरातरे अक्तूबर के महीने में आएंगे उसकी डेट भी मैं भी आपको बताने वाला हूँ लेकिन इन नमरातरों को आश्वीन महीने में शुकुल पक्ष की जो प्रतिपदा तिथी होती है यानि कि जो पहली तिथी होती है उस तिथी से लेकर के और नवमी तिथी तक मनाया जाता है जैसा कि आपको पता है अक्तूबर के महीने में नवंबर के महीने में थंड का मुसम होने के कारण शर्द रितु होने के कारण इन नमरातरों को शारदिय नमरातरे भी कहा जाता है और इनी नवरात्रों को आश्वीन महीने में आने के कारण आश्वीन नवरात्रे भी कहा जाता है साथियों कहते हैं कि नवरात्रों में जो भी सच्चे मन से माता रानी की पूजा करता है उसकी सभी मनुकामनाई पूरण होती है नवरात्री के जो नो दिन होते है इन नो दिनों में माता के नो अलग-अलग सोरूपों की पूजा की जाती है और अपने घर में जो भी माता रानी के निमित पूजा पाथ करता है उसको माता रानी की कृपा की प्राप्त होती है धार्विक मान्यताओं के अनुसार भगवान श्रीराम जी ने दुष्ट रावट कावद करने के लिए माता रानी की नवरत्रों में पूजा की थी और फिर उन्होंने दुष्ट का अंत किया था तो मेरे प्यारे साथियों अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि साल 2021 में आश् एक्टूबर खकर 7 अक्तूबर को प्रारभन होंगे जो कि 15 अक्तूबर तक चलेंगे साथियों 7 अक्तूबर को पहला 9 अक्तूबर से शुरू होकर ये नवरत्रे है 15 अक्तूबर तक चलेंगे साथियों इन दिनों में अच्छी तरह से माता रानी की पूजा करें अपने घर की सुख शांती के लिए माता रानी से मनुकामना करें तो आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कर दें मिलते हैं रेक्स अपसोड में किसी नेवशी के साथ तब तक के लिए हसते रहें मस्कुराते रहें माता रानी की क्रिपा सदा आपके उपर बनी रहें जै माता की ओम सर्वमंगर मांगर लेशीवे सर्वार्सार के शर्णे तरंब के गौरी नाराई नमुस्ति